Delhi skill and entrepreneurship university आप लोगों के लिए बीबीए करने के लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है, क्योंकि आपको यहाँ पे मिलते हैं ढेर सारे स्पेशलाइजेशन बीबीए कोर्स करने के लिए और साथ में यहाँ पे आप लोगों को मिलता है गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी के अंदर एडमिशन, जिससे आप लोगों की जो है फीस स्ट्रक्चर भी बहुत कम हो जाता है in comparison to deemed and private universities. तो डीएसयू के बीबीए के कोर्स के कंप्लीट एडमिशन प्रोसेस की डिटेल आप लोगों को इस वीडियो में मिलने वाली है। किस तरीके से आप लोग यहाँ पे अपनी सीट सिक्योर कर सकते हैं, कौन कौन से कॉलेजेस है जो आपको बीबीए कोर्स ऑफर करते हैं, कंप्लीट डिटेल्स आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो बिना टाइम वेस्ट करे जल्दी स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। तो डीएसयू के बारे में जब हम बात करते हैं तो जब मैंने आपको बोला कि भाई यहाँ पे कौन कौन से कॉलेजेस हैं, that means कि भाई इसके अंदर मल्टीपल कॉलेजेस है आप लोगों के लिए बीबीए कोर्स करने के लिए। डीएसयू एक मेन यूनिवर्सिटी जिसके अंडर में काफी सारे एफिलिएटेड कॉलेजेस आते हैं। कौन कौन से कॉलेजेस हैं वो भी हम देख लेते हैं इस वीडियो के अंदर। तो देखिए बीबीए करने के लिए आपके पास डिफरेंट डिफरेंट जो है कोर्सेज अवेलेबल है यहाँ पे, और यहाँ पे एडमिशन है आप लोगों का जो होता है सीयूटी के स्कोर के बेसिस पे होता है। तो यहाँ पे देखेंगे इस बार क्या हुआ था, जब आप लोगों का सेशन 2023 के अंदर बात करें डीएसयू के एडमिशन के बारे में, तो उन्होंने क्या करा, फर्स्ट प्रायोरिटी में उन्होंने दिया क्लास ट्वेल्थ की मेरिट के बेसिस पे एडमिशन, और उसके बाद जब सीट वैकेंट रह गई तो आप लोगों के सीयूटी के स्कोर के बेसिस पे यहाँ पे एडमिशन दिया था। ये लास्ट ईयर की बात है, मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है कि भाई इस साल हंड्रेड परसेंट सीयूटी के स्कोर के बेसिस पे एडमिशन दिया जाए, क्योंकि मेरिट बेस अगर कह सकते हैं कि भाई एक जस्टिफाइड वे नहीं है एडमिशन लेने का किसी भी प्रोफेशनल कोर्स के अंदर। हमें देखना पड़ेगा भाई स्टूडेंट का एप्टीट्यूड कैसा है, उसकी सक्षमता कैसी है उस कोर्स को करने की, तो उसके लिए एंट्रेंस एग्जाम देना बहुत ही ज्यादा जरूरी होता है। और अगर आप सीयूटी के एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करेंगे अच्छे से तो आप मल्टीपल यूनिवर्सिटीज में भी टारगेट कर पाएंगे बीबीए करने के लिए, जहां पे आपको क्वालिटी एजुकेशन मिल सकती है। तो देखिए डीएसयू में जब आपको बीबीए करना है तो यहाँ पे आपको BBA in banking financial services and insurance का ऑप्शन है, एक स्पेशलाइजेशन होती है BBA in banking financial services and insurance. इसके बाद BBA in facilities and hygiene management का आपका आपके पास ऑप्शन है। इसके बाद आ जाता है BBA in retail management, BBA in automotive retail management and BBA in hospital management का भी आपके पास जो है यहाँ पे ऑप्शन अवेलेबल है। इसके बाद अलावा आपके पास जो है BMS in logical logistic management का भी ऑप्शन है, बैचलर ऑफ मैनेजमेंट स्टडीज, वो भी आप लोगों का मैनेजमेंट का ही कोर्स कहलाता है। अब बात करते हैं कौन कौन से डोमेन्स आप लोगों को देने होते हैं यहाँ पे बीबीए करने के लिए। तो जनरल टेस्ट आपको बेसिकली देना होता है। अगर आप जनरल टेस्ट दे रहे हो तो आप किसी भी स्पेशलाइजेशन के अंदर अप्लाई कर सकते हैं। बात करें अगर यहाँ पे BBA in facilities hygiene management के लिए तो यहाँ पे देखेंगे general stat general test slash business studies लिखा हुआ है। That means कि भाई जनरल टेस्ट देने से ही आप लोगों को जो है मेजरली सभी कोर्सेज के अंदर एडमिशन लेने का जो है मौका मिल रहा है। और जब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करते हैं तो फिफ्टी परसेंट आप लोगों के क्लास ट्वेल्थ के होने चाहिए, that's it, और आप यहाँ पे बीबीए के लिए एलिजिबल हो जाते हैं एडमिशन लेने के लिए। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यहाँ पे मैंने आप लोगों के लिए स्पेसिफिकली लिख भी दी है ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए। टेन प्लस टू यानी कि क्लास ट्वेल्थ के अंदर आपके फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए। फोर फिफ्टी अराउंड यहाँ पे जो है सीट्स अवेलेबल है, इससे ज्यादा भी हो सकती है, वो डिपेंड करता है कॉलेजेस का क्या करते हैं कि अपनी सीट इंटेक बढ़ा देते हैं, सैंक्शन ज्यादा हो जाती है हर साल, तो इसमें वेरी कर जाती है, तो सीट अच्छी खासी आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। सीट इंटेक के बारे में बात करें तो जब आप लोगों को जनरल टेस्ट देना है तो भाई ऑब्वियसली बात है जनरल टेस्ट के पैटर्न को भी आप लोगों को समझना पड़ेगा। तो जनरल टेस्ट के अंदर आप लोगों से पूछा जाता है, सिक्सटी मिनट्स का एग्जाम होता है, नेगेटिव मार्किंग के बेसिस पे आप लोगों को यहाँ पे जो है देखने को मिलेगा मार्क्स का डिडक्शन। तो यहाँ पे अगर आप करेक्ट आंसर देते हैं तो फाइव मार्क्स दिए जाएंगे, गलत करते हो इस टेस्ट के अंदर तो आपको माइनस जो है वन का डिडक्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस के बारे में बात करें तो 60 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, जिसके अंदर से आप 50 क्वेश्चंस को स्किप कर सकते हैं। तो पचास इंटू पांच यानी कि आप लोगों के 250 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर जो है आप लोगों का जनरल टेस्ट का सीयूईटी के एग्जाम के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब हम इन सेक्शंस को डिटेल में समझेंगे कि भाई जनरल टेस्ट के अंदर क्या-क्या आप लोगों से पूछा जाता है। तो जनरल टेस्ट के अंदर आप लोगों से जो पूछा जाता है वो है general knowledge, current affairs, general mental ability, numerical ability, quantitative reasoning and logical and analytical reasoning आप लोगों से इस जनरल टेस्ट के सेक्शन के अंदर पूछी जाती है। अब आपको करना क्या है, जनरल टेस्ट आप लोगों के लिए क्यों इंपॉर्टेंट है प्रिपेयर करना वो भी समझना है। Why general test is important for you to get admission in BBA for DSU, और कह सकते हैं डीएसयू के साथ साथ में आप अगर डीयू से करना चाह रहे हैं, ip university से करना चाह रहे हैं, तो क्यों जनरल टेस्ट इंपॉर्टेंट है। तो कुल मिला के ये जो सेक्शन है ना भाई, ये सारे के सारे एंट्रेंस एग्जाम्स को कवर करता है। इसके अलावा आपके पास ip university का भी एंट्रेंस एग्जाम का ऑप्शन है। अगर आपके पास मैथ्स है तो आप डीयू से भी बीबीए कर सकते हैं, और अगर आपके पास मैथ्स नहीं है तो आपके पास जामिया का भी ऑप्शन है, जामिया मिलिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी, यहाँ से भी आप जनरल टेस्ट के बेसिस पे यानी कि इस सेक्शन को प्रिपेयर करके ईजिली अपने एक सीट जो है सिक्योर कर सकते हैं। और अगर आपको जरा सी भी प्रॉब्लम हो रही है जनरल टेस्ट की प्रिपरेशन करने में, तो आप हमारे साथ जुड़ के हमारे साथ प्रिपरेशन इसकी कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज प्रिपरेशन कराते हैं आप लोगों को बीबीए एंट्रेंस एग्जाम में, जिसके अंदर हम ना केवल सिर्फ डीएसयू और उसके अलावा मोर देन 35 एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन आप लोगों को सिंगल कोर्स के अंदर करवा रहे हैं। तो आपको करना क्या है, डाउनलोड कर लेनी है Higher Education की Application, जिसमें आप लोगों को अपना बीबीए कोर्स सेलेक्ट कर लेना है और आप हमारे साथ इस फाउंडेशन बैच के अंदर भी जुड़ के अपनी प्रिपरेशन को कर सकते हैं। जैसे आप Application डाउनलोड करते हैं, हमारे काउंसलर्स आप लोगों के साथ कनेक्ट करेंगे, आपको गाइड करेंगे, भाई इस एंट्रेंस एग्जाम के लिए ये पैटर्न पढ़ो, इस वाले एंट्रेंस एग्जाम के लिए ये वाला पैटर्न पढ़ो। मतलब हर एक पैटर्न को हम आप लोगों के साथ स्पेसिफिकली डिस्कस करते हैं, कहां से आपको शुरुआत करनी है, कहां पे खत्म करनी है। कहीं पे भी एडमिशन प्रोसेस के अंदर आपको प्रॉब्लम आ रही है, काउंसलिंग के अंदर आपको डिटेल चाहिए, तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आप लोगों को Higher Education की Application पर मिलती रहेगी हमारे काउंसलर्स के थ्रू। तो डेफिनेटली आप लोगों को ये डाउनलोड तो जरूर करनी चाहिए। अब आते हैं हमारे सेक्शंस की तरफ, जो कि हम डिस्कस कर रहे थे जनरल टेस्ट के लिए। तो जनरल टेस्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, जिसमें हमने अभी बात करी कि भाई टोटल छह सेक्शन जो है पूछे जाते हैं जनरल टेस्ट के अंदर। फाइन, तो अब देखते हैं, सबसे पहले आता है आप लोगों का करंट अफेयर। तो करंट अफेयर आप लोगों को किस तरीके से पढ़ने होंगे जनरल टेस्ट के लिए। देखिए अभी आप इस वीडियो को आगे तक देखें, मैं तो यही बोलूंगा कि ताकि आप लोगों को पूरा सिलेबस दिख सके जनरल टेस्ट के लिए। साथ में अगर आप चाहते हैं कि भाई यहीं से अपना वीडियो को स्किप करना चाहते हैं, आप लोगों को मैं ये जरूर सजेस्ट करूंगा कि भाई कमेंट सेक्शन में अपना डाउट जरूर डाल के जाना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करना जो बीबीए करने के लिए सोच रहे हैं, वो इस वीडियो को देख के अपना बेनिफिट जरूर ले सकते हैं। करंट अफेयर्स के बारे में बात कर ले तो भाई आपको अभी क्या करना है, पांच सिक्स मंथ के जो है करंट अफेयर्स पढ़ने हैं। अभी आपके पास टाइम है तो आप इजीली इसको अच्छे से कवर कर सकते हैं। सिक्स मंथ के क्या करेंगे आप, सबसे पहले मंथली पढ़ना शुरू करेंगे। जब आपके एग्जाम के अंदर रह जाता है एक महीना तो आप इसको वीकली, सॉरी दो महीने रह जाएंगे तो आपको वीकली पढ़ना है बिफोर टू मंथ्स।
और जब आपके एग्जाम में एक महीना बचेगा तो आपको इसको डेली पढ़ना है, डेली करंट अफेयर के थ्रू इसको कवर करना है, अपनी फ्रिक्वेंसी बढ़ा देनी है। और जब आपका एग्जाम एक महीने रह जाएगा तब तक आप लोगों के बोर्ड्स एग्जाम जो है सिमट के रह जाएंगे, ठीक है। तो अब आगे की तरफ बढ़ते हैं और अपने नेक्स्ट सेक्शन को देखते हैं, वो है जनरल मेंटल एबिलिटी, जिसको हम रीजनिंग भी बोलते हैं। यहाँ पे आपसे number ranking and time sequence पूछा जाता है, seating arrangement, analogy classification, series, coding and decoding, blood relations, direction sense and test, logical Venn diagram आप लोगों से यहाँ से पूछा जाता है। क्वांटिटेटिव एबिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आपके पास work and time, time speed and distance, mixture and alligation, simple interest, compound interest, mensuration, permutation and combination आप लोगों से पूछा जाता है, प्रोबेबिलिटी पूछी जाती है, नंबर सिस्टम भी आपसे पूछा जाता है। ये सारे के सारे टॉपिक आप लोगों ने क्लास एट्थ लेवल तक में पढ़े होंगे definitely. Simplification, average, problem on ages, percentage, profit and loss, ratio, proportion and partnership आप लोगों से क्वांट्स के अंदर पूछा जाता है। और जनरल टेस्ट को इतना इजी मत समझना, जनरल टेस्ट के अंदर ही खुद बहुत सारे टॉपिक्स आ जाते हैं। बात करें जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था जनरल अवेयरनेस के अंदर ही आप लोगों से करंट अफेयर्स पूछा जा रहा है, रीजनिंग के अलग सेक्शन बन रहे हैं, क्वांटिटेटिव एबिलिटी के अंदर आपको मोर देन फिफ्टीन टॉपिक्स पूछे जा रहे हैं। साथ में लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग के अंदर आप लोगों से स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट्स पूछा जाता है, स्टेटमेंट एंड अजम्पशन पूछा जाता है, सिलोजिज्म, एनालिटिकल रीजनिंग आप लोगों से पूछी जाती है। जब हम बात करते हैं ना स्टेटमेंट एंड आर्ग्यूमेंट्स की, ये आप लोगों का बहुत ही पुराना पैटर्न है एग्जाम का। जब स्टार्टिंग में दिल्ली सिटी में बीबीए में एडमिशन हुआ करते थे तो वहां पे बीएमएस के एग्जाम के अंदर स्टेटमेंट आर्गुमेंटेशन एक जो है हॉट टॉप टॉपिक था पूछने के लिए एग्जाम के अंदर। अब आगे बात कर लेते हैं अपने फीस स्ट्रक्चर के बारे में। तो भाई फीस कितनी देखने को मिलती है आप लोगों को, तो फीस यहाँ पे आप लोगों की लगभग लगभग आप लोगों की पचास हजार रुपए साल की रहती है। मोर ओवर कैटेगरी पर डिपेंड करता है सारी चीजें की। तो यहाँ पे एस सी एस टी स्टूडेंट के लिए इकतालीस हजार रुपए साल की फीस है, ऑल अदर कैटेगरीज के लिए फोर्टी सेवन थाउजेंड की फीस है, एस सी एस टी के लिए यहाँ पे आप देखेंगे तो फोर्टी फाइव थाउजेंड फीस है सेकंड ईयर के अंदर। तो ये फर्स्ट ईयर की फीस है, ये सेकंड ईयर की फीस है। और यहाँ पे आप लोगों को जो है कैटेगरी वाइज सारी की सारी फीस मैंने यहाँ पे आपको शो कर दी है। फैसिलिटीज एंड हाइजीन मैनेजमेंट की, रिटेल मैनेजमेंट की, ऑपरेशन, हॉस्पिटल मैनेजमेंट, इस तरीके से आप इनका फीस स्ट्रक्चर देख सकते हैं। तो ओवरऑल अगर बात करें तो भाई चालीस हजार रुपए के आसपास आप लोगों का सालाना खर्च आने वाला है बीबीए करने के लिए, जो कि कह सकते हैं भी comparison to other private universities तो बहुत ही नॉमिनल सा अमाउंट है, जिसके अकॉर्डिंग आप लोगों की जो प्रिपरेशन तीन साल में बहुत ही अच्छी हो सकती है और आपको मिलती है end of the third year एक ग्रेजुएशन की डिग्री, वो भी स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी से। अब बात कर लेते हैं कैंपसेस के बारे में। तो कैंपसेस यहाँ पे आप लोगों के तीन कैंपस जो आपको ये कोर्स ऑफर करते हैं। dseu dwarka जो कि इनका मेन कैंपस कहलाता है, भाई परमानंद जो है इंस्टीट्यूट आप लोगों का डीएसयू शकरपुर के अंदर है, और डीएसयू रनहोला कैंपस के अंदर आप लोगों को जो है देखने को मिलता है। अब बात कर लेते हैं इनके हाईएस्ट प्लेसमेंट के बारे में। तो यहाँ पे हाईएस्ट सैलरी पैकेज आप लोगों का फाइव लाख पर एनम तक गया है और मिनिमम प्लेसमेंट जो है यहाँ पे आप लोगों को one point five lakh per annum तक भी गया है। अब प्लेसमेंट डिपेंड करती है यार आपके ऊपर, सारी चीजें जो है आपके ऊपर डिपेंड करती है।
अच्छा पढ़ोगे, अच्छा स्कोर करोगे, इनोवेटिव रहोगे और अप टू डेट रहोगे तो भाई सैलरी पैकेज जो आप लोगों को अच्छा भी मिल सकता है। और अगर आप सिर्फ नाम के लिए बीबीए कर रहे हो, सिर्फ करने के लिए बीबीए कर रहे हो, तो आप लोगों को जो है एवरेज सैलरी पैकेज डेढ़ से दो लाख का मिनिमम मिल जाएगा। और यहाँ पे हम देख लेते हैं इनकी जो है कंपनीज, और कंपनीज तो यहाँ पे भाई बहुत भर भर के आती हैं, तो आप लोगों के ऊपर है, अपॉर्चुनिटीज आपको हर जगह मिलेगी। आप चाहे डीएसयू से पढ़ो, चाहे आप, आप अदर यूनिवर्सिटी से पढ़ो, it totally depends upon you कि आप उसको किस तरीके से आगे प्रोसीड कर रहे हैं। तो I hope आप लोगों को सारी डिटेल्स मिल गई होगी बीबीए के लिए, और थोड़ी बहुत डिटेल्स आप लोगों को यहाँ पे मिसिंग लग रही होगी क्योंकि मैंने प्रॉपर इन्फॉर्मेशन बुलेटिन आप लोगों को नहीं दिखाया है। इसके अलावा और भी कैंपसेस के अंदर आप लोगों को बीबीए कोर्स देखने को मिल जाएगा। बात वो नहीं है कि बीबीए कहाँ कहाँ पे है, बीबीए करने के लिए आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है और कौन सी चीजों के थ्रू आप लोगों को एडमिशन मिल सकता है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है जानना, और वो सारी चीजें मैंने आप लोगों को इस वीडियो के अंदर समझा दी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके के एजुकेशन कंटेंट के साथ। Bye bye, take care, thank you so much.